Personal finance opinions YouTube channel में एक और Video में आपको खुशामदीद। आज के Video Nishat Power Limited के हवाले से है। NPL ने आज अपने सिक्स मंथ्स का जो रिज़ल्ट है उसका ऐलान किया है for the financial year 2023 और क्योंकि इनका जो फाइनेंशियल ईयर है वो जून से शुरू होता है, जून थर्टी क्लोज होता है और जून थर्टी को इनका financial year 2021 2022 close हुआ था और 23 का स्टार्ट हुआ था। तो दो क्वार्टर्स हो चुके हैं, तो उन दो क्वार्टर्स की बेसिस पे जो इनका रिज़ल्ट है उसको इन्होंने आज अनाउंस किया है। और इसमें हमने देखा है कि सेल्स और प्रॉफिट जो है इसकी बहुत ज़बरदस्त तरीके से उसमें इजाफा हुआ है। तो इस Video में डिटेल में बात की जाएगी कि इसकी सेल्स कैसी रही, इसका प्रॉफिट कैसा रहा, इसकी प्रॉफिटेबिलिटी मार्जिन क्या रहे, प्लस इसने जो डिविडेंड अनाउंस किया उसके हवाले से भी डिटेल्स आपके साथ इस Video में शेयर की जाएंगी और डिविडेंड के हवाले से जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो भी आपके साथ जिक्र की जाएंगी। साथ साथ इस कंपनी की जो dividend हिस्ट्री है उसको भी आपके सामने पेश किया जाएगा ताकि आप बेहतर तौर पे एनालाइज कर सकें और एक जायज़ा ले सकें कि ये कंपनी dividend पे आउट्स के हिसाब से कैसी है। Nishat Power Limited Nishat group की एक कंपनी है Pakistan Stock Market में power generation and distribution sector में, और इसका 200 मेगावाट का एक पावर प्लांट है, Tehsil Pattoki में वाक़ है और ये 2010 से एक 25 इयर्स के एक एग्रीमेंट में है Power Generation के हवाले से, और मुसलसल जो है अपनी Pakistan को जो बिजली की ज़रूरियात हैं उसको पूरा करने में अपना किरदार अदा कर रही है। सबसे पहले जो डिविडेंड अनाउंस हुआ है उसकी अगर बात करें तो इस कंपनी ने आज अपना जो interim dividend, second interim dividend announce किया वो है ट्वेंटी परसेंट यानी कि दो रुपये with the face value of rupees ten. और इससे पहले पिछले क्वार्टर में भी इसने बीस परसेंट ही यानी दो रुपये का डिविडेंड अनाउंस किया था। तो इस तरह कुल मिला के अब तक के जो छः महीने हैं for the financial year twenty twenty three June जुलाई से लेकर दिसंबर तक, उसमें ये चार रुपये का डिविडेंड दे चुकी है। और जो इस कंपनी ने आज डिविडेंड अनाउंस किया है उसके हवाले से जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले बुक क्लोजर डेट है चौबीस फरवरी दो हज़ार तेईस, कोई ज़्यादा दूर नहीं है, बहुत करीब है। और जो इसकी एक्स डेट बनती है वो बनती है बाईस फरवरी और जो स्पॉट डेट है इक्कीस फरवरी, यानी इक्कीस फरवरी या उससे पहले अगर आप इस कंपनी के शेयर्स लेते हैं और एक्स डेट तक उनको होल्ड रखते हैं तो आप इस डिविडेंड के लिए एलिजिबल होंगे। इस वक्त जब मैं ये Video बना रहा हूँ तो इस कंपनी के शेयर की प्राइस अट्ठारह रुपये उनसठ पैसे है और कंटिन्यूसली अपर ट्रेंड में है और मुझे लगता है कि आज के डे एंड तक ये अपर लाख की तरफ चली जाएगी, क्योंकि आज जो इसने रिजल्ट अनाउंस किया है अट्ठारह रुपये उनसठ पैसे के टोटल शेयर की वैल्यू है और उसमें अगर कंपनी दो क्वार्टर में ही चार रुपये दे चुकी है तो it matters a lot और ये एक अच्छा रिजल्ट है। और इसकी जो सेल्स हैं, इसकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है जो आगे चल के हम डिस्कस करेंगे वो भी बहुत अच्छी रही है। इस वजह से जो इन्वेस्टर्स हैं उसका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ा इस कंपनी के ऊपर और आज हम देख रहे हैं कि इसमें बहुत तेज़ी के साथ बाइंग हो रही है और इसके शेयर की प्राइस ऊपर जा रही है। आज की जो प्राइस मैंने यहाँ मेंशन किया अठारह रुपये उनसठ पैसे, इस पर अगर आप एक लाख रुपए के शेयर्स लेते हैं इस कंपनी के तो तकरीबन आपका जो डिविडेंड बनता है वो बनता है दस हज़ार सात सौ पचास रुपये बिफोर टैक्स एंड बिफोर ज़कात डिडक्शन। तो ये एक अच्छा फिगर है क्योंकि दस हज़ार से ज़्यादा शेयर दस हज़ार या इससे ज़्यादा का डिविडेंड एक क्वार्टर के रिजल्ट की बेसिस पे मिल जाना और ये एक्सपेक्ट करना कि आगे जो दो क्वार्टर मजीद है ईयर के उसमें भी वी कैन एक्सपेक्ट कि ये अच्छा रिजल्ट दिखा के अच्छा डिविडेंड दे सकती है, तो ये एक अच्छी इन्वेस्टमेंट कहलाई जा सकती है। और जो डिविडेंड यील्ड है वो नॉर्मली ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ की होती है, लेकिन मैंने ये जो डिविडेंड यील्ड यहाँ पे मेंशन किया है ये दो क्वार्टर के रिजल्ट के साथ विद एक्सपेक्टेशन के अगले जो दो क्वार्टर्स हैं उसमें भी अगर यही इसका डिविडेंड इतना ही देती है और शेयर की प्राइस को अगर हम इसी पे कंसीडर करें 1859 पे, तो जो परसेंटेज में बनती है वो 21.52% है, जो कि एक बहुत अच्छी डिविडेंड यील्ड है पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में, क्योंकि anything above 20% is considered as a good dividend yield, keeping in mind कि Pakistan में जो इन्फ्लेशन का रेट है वो इसके आसपास ही हवर अराउंड करता है। ऑब्वियसली जितना ज़्यादा होगा इससे उतना ही अच्छा होगा, थर्टी प्लस अगर हो तो वो और अच्छा है, लेकिन realistically speaking anything above twenty is considered as a good dividend yield in Pakistan stock market. इसके बाद जो सिक्स मंथ्स के इसके जो रिजल्ट्स हैं उसकी जो हम इनकम स्टेटमेंट है <clears throat> उसका जायज़ा लेते हैं और उसको कंपेयर करते हैं पिछले साल के जो सिक्स मंथ्स थे उसके रिजल्ट के साथ। तो सबसे पहले अगर हम नेट सेल्स देखें तो 9.87 बिलियन से बढ़ के 13.689 बिलियन पे चली गई और ये एक बड़ा इजाफा है, 38.69% इंक्रीज़ है कंपनी की नेट सेल्स के अंदर। ग्रॉस प्रॉफिट अगर देखें तो वो 1.90 बिलियन से बढ़ के 2.3 बिलियन पे चला गया और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि तकरीबन 21% का इजाफा हुआ है इसके ग्रॉस प्रॉफिट में। सेल्स में जितना इजाफा है उतना ग्रॉस प्रॉफिट में इजाफा नहीं हुआ। यही वजह है कि इसका जो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है वो पिछले साल जो सिक्स मंथ्स का था वो 19.32% था, इस साल वो कम हो गया 16.85% हुआ। इट मीन्स कि कंपनी को जो कॉस्ट ऑफ सेल्स हैं वो ज़्यादा बियर करना पड़ी। उसमें डिफरेंट फैक्टर्स हैं, जो फ्यूल का, चूँकि फ्यूल पावर पावर स्टेशन है इसका, तो फ्यूल की प्राइसेस जो होती हैं वो एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से जो Power Sector की कंपनीज़ होती हैं उनकी सेल्स मुतासर होती हैं। और यहाँ पर हम इसका भी देख रहे हैं सेल्स तो मुतासर नहीं हुई, लेकिन जो ग्रॉस प्रॉफिट है because of higher cost of sales वो मुतासर हुआ है और परसेंटेज टर्म में वो हमें एक डिप नज़र आ रही है। बहरहाल ओवरऑल अच्छा रिजल्ट है। और अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट को देखें तो 1.80 बिलियन से बढ़ के 2.10 बिलियन हो गया इसका, और यहाँ पर हमें 16.6% का इंक्रीज़ नज़र आ रहा है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी हमें जो परसेंटेज टर्म में देखें तो पिछले साल के मुकाबले में थोड़ा सा हमें नज़र आ रहा है कि मार्जिन्स थोड़े से इनके यहाँ पे भी कम हुए हैं, जिसकी एक रीज़न ये है कि इनको एडमिनिस्ट्रेटिव एंड सेलिंग कॉस्ट जो होती है और अदर एक्सपेंसेस जो होते हैं वो ज़्यादा हुए हैं, और कुछ अदर इनकम के ज़ुमरे में भी जो नंबर्स ऊपर नीचे हुए हैं, जिसकी वजह से इनके जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है उसमें परसेंटेज टर्म में उतना इजाफा नहीं हुआ जितना इनका ग्रॉस प्रॉफिट में या सेल्स में इजाफा हुआ है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स अगर हम देखें तो वहाँ पर हमें 23.14% का इंक्रीज देखने को मिल रहा है। पिछले साल जो उनका प्रॉफिट बिफोर टैक्स था वो 1.65 बिलियन था, जो इस साल बढ़ के 2.04 बिलियन हुआ। तो यहाँ पर ये जो इजाफा, ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट से के जो परसेंटेज है उसके इजाफे से ज़्यादा है। इट मीन्स कि जो फाइनेंस कास्ट है वो इस साल इस कंपनी को ज़्यादा नहीं, उसने कोई हिट पड़ी उसकी वजह से, और ओवरऑल इसका जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है उसमें एक बेहतर इजाफा हमें देखने को मिला है। उसके बाद जो नेट प्रॉफिट है उसमें हम देखें तो पिछले साल जो पिछले साल के छः महीनों का जो रिजल्ट है उसमें 1.65 बिलियन था और इस साल 2.04 बिलियन। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो इजाफा है वो 23.12% का है, लेकिन अगर आप गौर करें तो पिछले साल जो इनका प्रॉफिट बिफोर टैक्स सिक्स मंथ्स का था और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था वो सेम है, यानी कि कोई टैक्स इनको पे नहीं करना पड़ा था। और इस साल जो इनका है उसमें कुछ टैक्स भी है, बहुत बड़ी अमाउंट तो नहीं है, लेकिन still there is some tax which they had to bear. तो उसकी वजह से हम देख सकते हैं कि इस साल जो इनका जो चेंज परसेंटेज में आती है नेट प्रॉफिट में वो पिछले साल से थोड़ी सी कम है। और नेट प्रॉफिट मार्जिन की अगर हम बात करें, सारी चीज़ों को मिल मिला के देखें तो पिछले साल जो इनका नेट प्रॉफिट मार्जिन था वो 16.81% था, इस साल वो थोड़ा सा कम हुआ है, तकरीबन 2% का डिक्लाइन हमें नजर आ रहा है, 14.93%। तो बहरहाल ओवरऑल देखा जाए तो इट्स अ गुड रिजल्ट और इसका जो एंड आपका असर पड़ा है वो अर्निंग पर शेयर पे है। पिछले साल इनकी जो अर्निंग पर शेयर थी वो 4.69 थी फॉर द टू क्वार्टर्स, यानी फॉर सिक्स मंथ्स, और इस साल जो सिक्स मंथ्स के जो इनकी ईपीएस है वो 5.77 है। तो ओवरऑल देखा जाए तो things are on the right track. Company की सेल्स में इजाफा हो रहा है और कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी भी इंक्रीज़ हो रही है और उसका जो असर है वो इसकी अर्निंग पर शेयर के ऊपर भी हमें वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है। अब हम देखते हैं कि एक कंपनी की जो हिस्टोरिकली डिविडेंड पेमेंट है वो कैसी रही है। आप देख सकते हैं कि 2018 से लेके till the first half of 2023 मैंने यहाँ पे शेयर किया है डिटेल। तो हर साल इस कंपनी ने मुतवातर अपना डिविडेंड पे किया है। बोनस शेयर्स इसने कोई भी अनाउंस नहीं किया, लेकिन डिविडेंड पे आउट इसका हमेशा होता रहा है। 2018 और 19 में इसने डेढ़ डेढ़ रुपये का डिविडेंड दिया था, 2020 में इसने दो रुपये डिविडेंड दिए थे, 2021 में फिर इसने 1.5 रुपीज़ का डिविडेंड दिया था और 2022 और 23 के जो टू क्वार्टर्स हैं इसमें हम देख सकते हैं कि इसके रिजल्ट्स एक्सेप्शनली गुड रहे हैं। 2022 में इसने टोटल जो ईयरली डिविडेंड दिया है वो मिला कुल मिला के चार रुपये पचास पैसे बनता है और 2023 के अब तक के जो दो क्वार्टर्स हैं यानी जुलाई से लेके अब तक दिसंबर तक के जो रिजल्ट्स हैं उसकी बेसिस पे ये चार रुपये का डिविडेंड दे चुकी है, जो कि एक बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। एंड वी कैन एक्सपेक्ट कि इस साल जो बकिया दो क्वार्टर्स हैं उसके जब रिजल्ट्स आएंगे और अगर चीज़ें ऐसे ही चलती रहती हैं तो it can break the record of the previous year as well और उससे भी बेहतर तौर पे ये ओवरऑल डिविडेंड दे सकती है फॉर दिस फाइनेंशियल ईयर। तो ओवरऑल कंपनी के रिजल्ट्स बड़े हौसला अफजा हैं और इसका असर ये है कि आज स्टॉक मार्केट में इस कंपनी का शेयर बहुत तेज़ी से ऊपर जा रहा है और we can expect some rally in this stock for the next couple of weeks as well, क्योंकि इसकी एक्स डेट कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। और अगर आप डिविडेंड पॉइंट ऑफ व्यू से इन्वेस्टमेंट करते हैं तो Power Sector की कंपनीज बड़ी मशहूर हैं इस लिहाज से कि वो अच्छा डिविडेंड देती हैं और उनमें से ये कंपनी भी है और it's a good investment opportunity. लेकिन आपने ये भी जहन में रखना है कि Power Sector को जो पावर के जो फ्यूल के हवाले से क्राइसिस होते हैं उनका भी सामना करना पड़ता है। और बहुत ज़रूरी है कि Power Sector को जो सर्कुलर डेट्स के हवाले से प्रॉब्लम्स हैं उनको भी सॉल्व किया जाए, तभी जाके ये बेहतर तौर पर परफॉर्म कर सकती हैं। प्लस जो इनके पावर स्टेशन होते हैं उनकी जो कैपेसिटी है उसको कितना यूटिलाइज़ करते हैं, कितनी परसेंटेज ऑफ कैपेसिटी पे ये चल रहे होते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि पावर ब्रेक डाउन और उनकी जो अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ प्लांट्स है ये भी एक इशू होता है Power Sector की कंपनीज़ का। इससे पहले एक Video मैंने बनाई थी जिसमें Power Sector की कंपनीज़ का डिटेल्ड में एक Comparative Analysis किया था। मुख्तलिफ कंपनीज़ के जो पावर हाउसेज़ हैं या प्लांट्स हैं उनकी कैपेसिटी, उनकी जो अर्निंग्स हैं, उनके जो प्रॉफिट्स हैं, उनके जो पे आउट्स हैं और ओवरऑल जो उनका बिजनेस है उसको मैंने कंपैरेटिवली देखा था। वो Video आप ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उससे आपको बेहतर तौर पे आइडिया होगा कि Power Sector की कौन सी कंपनी कैसा परफॉर्म करती आ रही है माजी में और उसकी बेसिस पे आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं या एटलीस्ट एक एनालिसिस आपके लिए सामने आ सकता है कि फ्यूचर में ये कंपनीज कैसा परफॉर्म कर सकती है। तो that's it from this video. I hope कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल होगी। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी कमेंट है, कोई भी फीडबैक है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और अगर आपको ये Video पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you very much.